राजधानी के गोमती नगर इस्तित डॉक्टर राम मनुहलोहिया आयरुविक्यान संस्थान में मरीजों का हाल बेहत खराब है आलम्या है कि रोगियों और तीमारदारों को बैठने तक की समुचित विवस्थान नहीं मिल पा रही जबकि ओपुमुख मंतरी वाचिकित्सा सिक्षा मंतरी ब्रिजेश पाठक हर मंद सेया कहते हुए नजर आ रहे हैं कि मरीजों को भगवान माने उनके साथ बढ़ताओं अच्छा रखें कोई भी रोगी बिना इलाज के अस्पताल से वापस ना जा सके बुद्वार को जब निउश्ट्रेक की टीम लोहिया संस्थान की बढ़ताल करने पहुँची तो देखने को मिला कि यहां मरीजों के बैठने है तो किसी भी तरह की विवस्था ही नहीं है उन्हें मजबूरन फर्ष पर बैठना पड़ता है इन द्रिश्यों को देखकर किसी का भी मन विचलित हो सकता है किसी की भी आखें नम हो सकती हैं हर किसी के मन में यही सवाल उठेगा कि आज एक कीस्वी सदी में भी स्वास्त सुविधाओं का ये हा है जबकि डिप्टी सियम खुद इतने मुस्ताइद हैं कि जिले जिले जाकर अस्पतालों में मरीज की तरह खड़े होकर लोगों के दर्द वा समस्याओं को समझ कर उसका नियराकरण करने में जुटे हुए हैं ऐसे में अस्पताल प्रशासन के ओपर भी सवाल उठते हैं कि वह इन समस्याओं को कैसे नजरंदाज कर सकता है लोहिया संस्थान में रोजाना 2000 से अधिक रोगी इलाज के लिए आते हैं यहां ना सिर्फ पूरे योपी बलकी आसपास के राजियों के भी मरीज आते हैं ऐसे में जाहिर है कि रेजिस्ट्रेशन प्रक्रिया ही अस्पताल में इलाज कराने का पहला चरण होता है मगर दुर्भागे पूर है कि बीते वर्ष 256.7 एक लाख रुपए से बन कर तयार हुए रेजिस्ट्रेशन हॉल के 33 काउंटर में से मात्र 15 काउंटर ही शुरू हो पाए हैं जिसमें वरिष्ट जनों, महिलाओं और ब्लड रिपोर्ट के लिए रिजर्व किये गए काउंटर भी शामिल हैं लेकिन अस्पताल में मरीजों की तादाद इतनी ज्यादा आती है कि उन्हें घंटो घंटो लाइन में खड़े रहकर अपनी बारी का इंतजार करना पड़ता है